अगर आप इलास 11 के स्टूरेंट हैं और इसे डाउट है कि हमें कितने नंबर चाहिए होंगे पास होने के लिए तो बहुत असान है आपको ये जानना आपको चाहिए होते हैं 33% लेकिन फरक क्या है 9th और 10th में आपको practical और theory मिलाकर पास होना होता है जबकि 11th में ऐसा नहीं है आपको दोनों में अलग-अलग पास होना पड़ेगा जैसे example अगर हम ले आप जानते हैं 100 नंबर में से अगर आपको 100 का paper है तो 33 वाला पास हो जाएगा अब माल लो आपका 80 नंबर का theory है और 20 का practical है तो अगर आपके 85 नंबर आगे थियोरी में 35 मार्क्स आगे है 80 में तो आप practical में 0 भी ले आएंगे न 9th में तो आप पास हो जाएगे यूँकि आपके 35 नंबर में तो पहली बन गे 30 नंबर से जादा बन रहे है तो आप पास हो जाएगे 9 नंबर में लेकिन 11 में ऐसा नहीं होगा तो यानि कर आपको 80 नंबर का पास हो जाता है 17 नंबर का पास हो रहे है तो 23 वाला पास है 17 वाला में से 23 वाला पास होता है अगर आपका 10 number का paper है, 20 number का paper है, 50 number का paper है, जो भी paper है आपका, उसको आपको calculate करने के लिए क्या करना होता है, calculator में चाहिए, और 33% को type कीजिए, लिखिए 33%, और आगे multiply कर दीजिए, आपकी जो maximum marks है, निकि जिए number paper उसे multiply कर दीजिए, जो answer आएगा, भई आपका, कम से कम minimum passing marks हो आपका लिंग description में दिया हुआ है, आपको download कीजिए, आपको ID सर्च कीजिए, with your classes at the rate cf4, ID भी दे रखी है, वहाँ पर आपको शाल मिल जाएगा, उस एप पर आप सिर्जा फिर पास से direct call कर सकते हैं, विड़ा पूल सकते हैं, तिंक्यू सुलेज,